नमस्कार, मेरा नाम चंदा देवी है और मैं हजारीबाग डिस्ट्रिक्ट के इचाक ब्लॉक के एम के एस पी प्रोजेक्ट के तहत क्लस्टर कोऑर्डिनेटर के पद पे मैं काम कर रही हूँ। और आज हम गांव सियाल कला में महिला समूह के दीदी को पोषण वाटिका लगाने का तरीका बताएंगे। पोषण वाटिका से सालों भर का सब्जी हमें ताज़ा एवं फ्री मिलता है और पोषण वाटिका से हर तरह का सब्जी मिलता है। आज यही कारण है कि आज हमारे गांव की सभी दीदी पोषण वाटिका को अपना रही हैं। अच्छा दीदी, सबसे पहले हम जमीन का चयन करेंगे। तो घर के आसपास के जमीन में पोषण वाटिका के लिए एक से डेढ़ डिसमिल जमीन का चयन करेंगे। एक से डेढ़ डिसमिल इसलिए जरूरी क्योंकि सात से आठ तरह का सब्जी हम उसमें उगाएंगे और अपने घर में उसे खा सकें। हाँ दीदी, आपका एक डिसमिल जमीन है, उसमें कोड़ाई करके साफ सफाई करेंगे और आठ बेड बनाएंगे। दीदी, हम ध्यान देंगे कि बेड बनाएंगे, उसमें नाला छोड़ेंगे, जिससे हमें पोषण वाटिका में काम करने में आसानी हो। अच्छा दीदी, इसमें हमारा आठ बेड बन के कंप्लीट हो गया। अब हम इसमें आठ तरह का सब्जी लगाएंगे। आठ बेड में हमें ये ध्यान देना है दीदी कि हमें दो बेड में साग वाला सब्जी लगाएंगे और दो बेड में हम जड़ वाला सब्जी लगाएंगे और बाकी चार बेड में हम फलदार सब्जी लगाएंगे। पर लगाने से पहले कुछ और जरूरी बात बताना चाहते हैं। सबसे पहली बात दीदी कि हम पोषण वाटिका में रासायनिक खाद या रासायनिक दवा का प्रयोग नहीं करेंगे, इसके जगह पे हम जैविक खाद का प्रयोग करेंगे। इसलिए हमें पोषण वाटिका में नाडेप पीट का होना बहुत जरूरी है। देखिए दीदी, ये पोषण वाटिका के पास ये दीदी का नाडेप पीठ बना हुआ है और इस तरह नाडेप पीठ सभी दीदी के पोषण वाटिका के पास होना बहुत जरूरी है और इसी नाडेप खाद का प्रयोग अपने पोषण वाटिका में करेंगे। दूसरी बात दीदी कि हमारे पोषण वाटिका में अगर फसल लगा रहे हैं तो सालों भर पानी नहीं रह पाती तो हमारा पोषण वाटिका अच्छा उपज नहीं हो पाएगा। इसलिए पोषण वाटिका के बगल एक जलकुंड बनाएंगे। उस जलकुंड में हम पानी, जैसे घर का हाथ धोने या बर्तन धोने का पानी जो बर्बाद होता है वो पानी हम जलकुंड में रख सकते हैं और उससे हम अपने पोषण वाटिका में सिंचाई कर सकते हैं। चलिए रीना दीदी के पोषण वाटिका में फसल का रोपाई करेंगे, लेकिन उससे पहले पौधा या बीज का बीजामृत से उपचार करेंगे।
पोषण वाटिका लगाने से हमें घर पर ही बिना कोई पैसा खर्च किए ताज़ा, स्वादिष्ट और जैविक तरीके से उगाई गई अनेकों प्रकार की सब्जियां और फल खाने को मिल जाता है और यह हमारे स्वास्थ्य के लिए भी फायदेमंद होता है।